हेलो दोस्तों, good evening again, welcome to my YouTube channel Auto L L for learn. Again एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ हाजिर हूँ। मैक्सिमम हमारे कस्टमर्स, मैक्सिमम कस्टमर्स हमारे क्लेम लेने आते हैं गाड़ी में जो डैमेज हो जाती है और छोटी मोटी, तो उसका क्लेम लेने आते हैं और हमेशा यही कस्टमर कहते हैं कि भाई ये हमारा एल शेप में है तो हमें क्लेम मिल जाना चाहिए, ठीक है। तो उसी संदर्भ में मैं एक वीडियो बना रहा हूँ और उस वीडियो के सहायता से आपको समझा पाऊँगा कि भाई एल शेप क्या है और एल शेप में क्लेम मिलता है या नहीं मिलता है। कृपया अंत तक ये वीडियो देखें। एक सैंपल के तौर पे मैंने एक गाड़ी को लिया है, ये देखिए हुंडई की औरा गाड़ी है, ठीक है। इसमें आप देख पा रहे होंगे, देखिए अब डैमेज को देखिए, ये बम्पर यहाँ से टूटा हुआ है, ठीक है, बम्पर ब्रोकन है, यहाँ स्क्रैच हुआ है, ठीक है। इसका अगला पिक्चर आप देखिए, पूरी लेफ्ट व्यू में फिर से देखिए बम्पर कहाँ टूटा है और कहाँ स्क्रैचेज हुआ है। इस कॉज को अगर समझते हैं तो कस्टमर का लिखना है कि जब भी क्लेम लेते हैं तो कस्टमर से स्टेटमेंट लिया जाता है क्लेम फॉर्म पे, ठीक है। तो क्लेम, कस्टमर ने क्लेम फॉर्म में लिखे हैं कि आगे कुत्ता टकरा गया और बायां और दूसरा गाड़ी मार दिया। तो इस गाड़ी को और इस पिक्चर को देख के ऐसा नहीं लगता है, ये जस्टिफाइड स्टेटमेंट नहीं है। फिर कस्टमर ने चेंज किया स्टेटमेंट को कि बाएँ और गाड़ी ने टक्कर मार दिया। देखिए ये डैमेज तो हमें समझ में आती कि भाई गाड़ी ने डैमेज टक्कर मार दिया, ठीक है। बाईं और ये गाड़ी ने टक्कर नहीं मारा, अगर ये मारा तो एक साथ इसको नहीं मारा होगा। सिंपल है, ये Insurance कंपनी का भी ऑब्जर्वेशन यही है। और Insurance कंपनी जो क्लेम देती है, ध्यान से यहाँ सुने, insurance company only based on statement. Customer जो क्लेम फॉर्म पे स्टेटमेंट लिखते हैं उसके आधार पे Insurance कंपनी क्लेम देती है, ठीक है। अगर इस गाड़ी में लिखा हुआ है कि कुत्ता टकरा गया तो केवल इनको क्लेम मिलना है इस पोजीशन का, ओके, मतलब bumper and inside of the bumper जो भी डैमेज होगा, ठीक है, फ्रंट पोर्शन का। अब इस गाड़ी को देख करके ये यहाँ भी डैमेज है और अगला पिक्चर्स में मैंने दिखाया है ये यहाँ डैमेज है, इसी को कहते हैं हम लोग एल शेप।
कस्टमर का जो कहना है, ये उल्टा एल है, देखिए ये ऐसे बन गया उल्टा एल, ठीक है। कस्टमर का कहना है L shape, but L shape होता नहीं है। Insurance कंपनी क्लेम देती है जेन्यून जस्टिफाइड डैमेज पर देती है, जो डैमेज मैच करे। कॉज ऑफ एक्सीडेंट का जो स्टेटमेंट है वो नेचर मतलब रियल में जो घटना होती है उससे मैच करनी चाहिए, ठीक है। कस्टमर फिर से बताता हूँ, अगर लिखा है कि कुत्ता से टकरा गया, देन Insurance कंपनी ये ये नहीं देगी, ओनली यही देगी, समझ गए, ओनली ये देगी। अगर कस्टमर इसमें लिखते हैं कि बायां ओर गाड़ी ने टक्कर मार दिया, फिर समझिए Insurance कंपनी ये दे सकती है। क्या दे सकती है? बायां और गाड़ी ने टक्कर मार दिया, ये दे सकती है। बहुत ज़्यादा देखिए नीचे ऊपर है, दोनों अलग टाइम का डैमेज है, मल्टीपल डैमेज, यहाँ भी डाउट है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा अगर करे तो ये दे सकती है कि चलिए गाड़ी से नीचे भी लग गया ऊपर भी लग गया, बट बम्पर नहीं मिलेगा। कस्टमर को सारा चीज़ें चाहिए और ये डैमेज बेसिकली एल शेप में है, लेकिन अंततः क्या हुआ कि क्लेम इनको नहीं मिल पाएगा। पता ये चला कि एल शेप कोई टर्म नहीं होती है। आगे की वीडियो में मैं इसी वीडियो में आगे मैं और बताता हूँ कि कैसे फिर क्लेम मिला। यू शेप में भी मिलता है क्लेम। देखिए उसी का क्लोजअप फोटो है, यहाँ डैमेज है, यहाँ डैमेज है, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ, उसी का क्लोजअप फोटो है, ठीक है। अब इस गाड़ी को देखिए, ये दूसरी गाड़ी है, इस गाड़ी में यहाँ डैमेज है। राइट साइड देख लिए, गौर से देखिए। और फिर ले चलता हूँ लेफ्ट साइड। लेफ्ट साइड की डैमेज को आप देखिए, लेफ्ट साइड की डैमेज देखिए यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है। ये इक्वल हाइट पर है, ध्यान रखिए इक्वल हाइट पे है, और इधर भी डैमेज है, ठीक। अब इस गाड़ी को फिर से देखिए, ये राइट पोर्शन हो गई, ये लेफ्ट पोर्शन हो गई, और ये थोड़ा सा फ्रंट पोर्शन। अब इस गाड़ी को क्या कहा जाए, ये you type damage हो गया है ना। ये ऐसे लेते हैं यू, उधर भी डैमेज है, इधर भी डैमेज है, ठीक है। टर्म कुछ भी नहीं होता है, L M N O U कुछ भी नहीं होता है। मैं आप, क्योंकि आप बार बार कहते हैं एल शेप में क्लेम मिलती है, तो मैं यू भी दिखा रहा हूँ कि यू में मिलती है बट एल में नहीं मिल पाती, क्योंकि कॉज ऑफ एक्सीडेंट जस्टिफाइड नहीं है। जिसमें जस्टिफाइड है उसमें you type जैसा भी डैमेज में मिलेगा, ओ टाइप जैसा डैमेज में भी मिलेगा। जब गाड़ी पलटी हो जाएगी तो ओ बन जाती है गाड़ी, है ना, उसमें भी क्लेम मिलती है। मैं इस छोटे वीडियो में दिखा रहा हूँ कि देखिए दोनों साइड डैमेज है, फ्रंट से लेकर के राइट एंड लेफ्ट। तो ये क्या शेप में कहलाया, ये यू में आपके भाषा में, और इसको क्लेम मिला, क्या वजह था बता रहा हूँ। इस कस्टमर का स्टेटमेंट साफ साफ था, देखिए front front damage, front damage हो गया, लेफ्ट है और राइट भी है, मैंने दिखाया ब्रीफली, ठीक है। तो ये क्या बन गया, यू, ठीक है। इस कस्टमर का स्टेटमेंट क्या था, फिर से बताता हूँ। इस कस्टमर का स्टेटमेंट था कि एक वेन्यू कार संकरे रास्ते में पास लेने के क्रम में दाहिना ओर सटा दिया। जब दाहिना ओर सटा दिया तो गाड़ी को बायां ओर मूव करा गया। देखिए वेन्यू कार ने दाहिना ओर सटा दिया, ठीक है, ये डैमेज कर दिया, ठीक। तब कस्टमर बचने के लिए बायां ओर लिया, ठीक है, तो बाईं ओर पोल से टक्कर हो गया। ये पोल का डैमेज कस्टमर ने दिखाया, हो सकता है जेन्युइनली हो, और Insurance कंपनी समझ गई कि भाई ये जेन्युइन है, तो Insurance कंपनी ने इसे दे दिया। जी, Insurance कंपनी इसे क्लेम को पास कर दिया। अब फिर से मैं ये दोहराता हूँ कि आप वो वाइट वाली गाड़ी में देखे होंगे जो कैसा डैमेज था, एल शेप, और मिला क्या, नहीं मिला, ठीक है, उसको क्लेम नहीं मिला। लेकिन ये कैसा डैमेज है, ये टोटली यू शेप में है, और इसको क्या क्लेम मिला, yes he got the claim. तो दोस्तों पता ये चला कि यू एम एल ये सब कोई भी शेप में Insurance कंपनी डिसाइड करके क्लेम नहीं रखी हुई है। क्लेम केवल मिलता है आपका जस्टिफाइड स्टेटमेंट के आधार पे, ठीक है। और भी कोई वीडियो है देखते हैं। देखिए इसको तो क्लेम मिल गया, अब देखिए पेंट का प्रोसेस शुरू हो गया है ना, पुट्टी लग गया गाड़ी में। अब देखते हैं एक और उसी गाड़ी का वीडियो है, आगे जो वाइट गाड़ी मैंने दिखाया था, अब ये दोबारा एक्सीडेंट करके आया। अब फिर एल टाइप का एक्सीडेंट है इसका, देखिए फिर से एल टाइप हुआ ना। रेड कलर को ले लेते हैं, देखिए इधर डैमेज है, इधर डैमेज है और इधर डैमेज है। Again it becomes a L, ठीक है। तो ये फिर से एल टाइप हो गया। अब इसका कॉज क्या है, थोड़ा सा लेफ्ट व्यू को पकड़िए इस गाड़ी का। लेफ्ट व्यू कहाँ है, ये लेफ्ट व्यू है, देखिए ये भी डैमेज, ये भी डैमेज, आगे डैमेज, ये एल शेप, ठीक है। लेकिन इसको क्लेम मिला क्योंकि इसका स्टेटमेंट क्या था इस बार? इस बार इसका स्टेटमेंट ये था कि दो सांड लड़ते हुए, दो सांड लड़ते हुए हमारी गाड़ी से आके एक सांड आगे टकराई और एक सांड पीछे टकराई। ये क्या हो गया? जस्टिफाइड स्टेटमेंट हो गया। देख रहे हो आप, नेचुरल सी बात है, दरवाज़ा इतना डीप दबा हुआ है, इतना डीप डेंटेड है, कस्टमर तो ऐसे चलाएगा नहीं गाड़ी, ठीक है। Insurance कंपनी भी समझ गई, सही बात है। और ये डैमेज है वो साफ-साफ दिख रहा है, it's collide with a flexible body, not a rigid body. जब भी रिजिड बॉडी से टकराएगी आगे का पोर्शन तो वो अलग शेप में डैमेज होगा। ये डैमेज है किसी गाय या भैंस या सांड के टकराने से। तो एक सांड कहाँ टक्कर मारा, यहाँ, एक सांड भाग करके टक्कर मारा यहाँ, तो again it's a L shape. आपके भाषा में बता रहा हूँ, फिर से बता रहा हूँ कि एल शेप कोई टर्म नहीं है, एल शेप कोई टर्म नहीं है, लेकिन क्योंकि ये वीडियो उसी पर बन रही है कि एल शेप होता क्या है, मिलता क्लेम है या नहीं, तो फिर से मैं बता रहा हूँ ये एल शेप है जो इसको मिल गया, ठीक है। और पहले जो एल शेप था इसका फर्स्ट विजिट में उसको नहीं मिला क्योंकि अलग-अलग टाइम की एक्सीडेंट थी। Insurance कंपनी एक बार की जो घटना जस्टिफाइड एक्सीडेंट हो उस पर क्लेम देती है, ठीक है दोस्तों। तो आप बताएँ कमेंट सेक्शन में ये वीडियो कैसा लगा, और भी मन में किसी तरह की कोई भी क्वेश्चंस हो तो हमें कमेंट करके बताएँ, मैं उस पर फिर वीडियो लेके हाजिर होऊंगा। Thank you.